आज बनाएंगे सूजी से बहुत ही देश्टी नास्ता जिसे आप बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं और ये जटवट बनके तैयार होगा तो चलिए फिर देर किस बात की बनाना शुरू करते हैं इस नास्ती को बनाने के लिए हमें जरूरत होगी सूजी की तो यहां पर मैंने एक कटोरी सूजी ली है ये बारीक वाली सूजी है अगर आपकी पास स्मोटी वाली सूजी है तो और भी ज्यादा अच्छा है तो यहां पर हमने कडाई में डाला दो छोटे चम्मच देशी घी घी की जगए आप तेल भी डाल सकते हैं तेल गरम हो जाएगा आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे राई और राई को हलका सा भूनेंगे फिर हम इसमें एड़ करेंगे आधा चम्मच जीरा और इसे भी हलका सा भून लेंगे एक छोटी चम्मच चने की दाल डाल देंगे और एक छोटी चम्मच ही हम उरत दाल डालेंगे और इन दालों को हम हलका सा सुनहरा कलर आने तक भूनेंगे लो मीडियम फ्लेम में तो यह देखें दाल हमारी अच्छे से भून चुकी है इसमें हम डाल देंगे थोड़े से करी पत्ते तो लगबग 10 से 15 मेने करी पत्ते डाले हैं और इनको भी हलका सा भून लेंगे अब हम इसमें आइड कर देंगे सूजी तो सूजी इस तरह से डाल करके हम अच्छे से मिक्स करेंगे और लो मीडियम फ्लेम में कंटीनिव चलाते हम इसे दो से तीन मिनट तक भून लेंगे जिससे की जो सूजी है वह अच्छे से भून जाएगी और इसका कलर जो है वह हलका सा चेंज हो जाएगा बहुत ज्यादा डार्क ब्राउन कलर नहीं करना है हमें बस हलका सा सूजी को सेक लेना इस तरह से तो यह देखिए लगब तो इसमें हम डालेंगे आधी कटोरी दही और इसी के साथ साथ लगबग दो बड़े चमस गाजर डाली है अमने गाजर को ग्रेट करके डाला है दो से तीन बारीक कटीवी हरी मिर्च टाल देंगे आधा बारीक कटा हुआ प्यास डाला मैंने और आधा चमस अध्रक लैसु और गाणा सा घोल तयार करेंगे तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी राल करके ही आपको इसका बैटर तयार करना है तो इस तरह से मैंने इसे थोड़ा थोड़ा पानी राल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है अभी जो सूजी है वो अच्छे से फूलेगी तो हम क् किसे 10 मिनट के लिए ढखके छोड़ देंगे जिस्से की जो सूजी है वो अच्छे से फूल के सेट हो जाए अब देख सकते हैं सूजी बढ़िया से फूल चुकी है और यह जो बैटर है वो थोड़ा सा थीक हो गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और एक छोटी चम्मस डालेंगे इनो आप इसकी जगे बेकिंग सोड़ा डाल सकते हैं थोड़ा सा इसी में पानी डाल देंगे और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी और पतली करेंगे ज्यादा पतला नहीं करना है बस थोड़ा सा ही मैंने पानी डाला है और यह देखे बढ मैंने एक कटोरियां ली है छोटे साइच की इनको हम थोड़ा सा तेल या घी लगा के चिकना कर लेंगे इसके बाद यह हमारा जो सूजी का बैटर है वो लगबग एक बड़ा चमचा भर करके हम इसमें डाल देंगे यह देखे एक एक चमचा डाल दीजिए और अगर आपके इडली मोल्ड नहीं है तो इस तरह से आप कटोरियों में बना सकते है क्योंकि कटोरियां तो सब के हाँ अबलेबल होती है इक लिए के ऊपर हम यह स्टीमर प्लेट रख देंगे और यह हमारी के कक टॉरिया वह मिस तरह से चारो कर लेंगे flame को कर देंगे medium to high के बीच में और इसे हम ऐसे ढख देंगे और ढख करके हम इसे लगभग 10-12 मिनट तक cook करेंगे 10-12 मिनट में हमारा जो ये नास्ता है वो अच्छे से steam हो जाएगा तो लगभग 12 मिनट हो चुके हैं और चेक कर लेते हैं जब आप इस तरह से डाल के देखेंगे और ये एकदम सूखा आता है लगड़ी एकदम सूखी आ रहे है तो इसका मतलब है कि हमारा जो नास्ता है वो अच्छे से cook हो चुका है अगर ये थोड़ा सा भी गीला आता है तो आप इसे ढख करके 2-3 मिनट तक और cook कर लीजिए अब हम इसे पूरी तरह से पहले ठंडा होने देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा इसके बाद चमत से इस तरह से हम थोड़ा सा घुमा देंगे जिसे कि आसानी से निकल आए क्योंकि हमने इसमें थोड़ा सा तेल लगा दिया था तो जिसकी वज़े से ये बहुत ही आसानी से निकल आएगा और यह देखे यह हमारा कितना बढ़िया सूजी का नास्ता बनके तयार है अंदर से बहुत ही ज़्यादा इस्पॉंजी है और आप इसमें अपनी पसंद की और भी सब्जियां डाल सकते हैं इसे बचों को टिफिन में भी दे सकते हैं क्योंकि इसमें सब्जियां भी हैं तो हेल्दी भी हो जाता है तो रेचिपी को ट्राइ कीजिएगा रेचिपी कैसी लगी जरूर बताएगा